इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Glycissa M1 Tablet PR मधुमे विरोधी दवाओं के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेनी से संबंध रखता है यह वयसकों में type 2 मधुमे के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दो दवाओं का एक सयोजन है यह मधुमे वाले लोगों में रक्ट शरकरा किस तर को नियंत्रत करने में मदद करता है Glycissa M1 Tablet PR को खाने के साथ ही लेना चाहिए सबसे अधिक लाब पाने के लिए इसे नियमित रूप से प्रतीक दिन एक ही समय पर ले आपका डॉक्टर टै करेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर आपके रक्ट शरकरा के स्तर के अनुसार काम करने के तरीके के अनुसार बदल सकती है भले ही आपको अच्छा लगे या आपका ब्लड शुकर लेवल नियंत्रित हो इस दवा को लेते रहें यदि आप अपने चिकित्सक से परामर्श के बिना इसे रोक देते हैं तो आपके रक्ट शरकरा का स्तर बढ़ सकता है और आपको गुर्दे की क्षती, अंधापन, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान का खत्रा हो सकता है याद रखे कि यह एक उपचार कारेक्रम का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार स्वस्थाहार, नियमित व्यायाम और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए आपकी जीवनशेली मधुमे को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है ग्लिसाय में एक टैबलेट प्यार का सबसे आम दुश प्रभाव निम्न रक्ट शरकरा का स्तर यानि की हाइपोगलाइसीमिया है सुनिश्चित करें कि आप निम्न रक्ट शरकरा के स्तर जैसे पसीना, चक्कराना, सिर्दर्द और कपकपी होने के संकेतों को पहचानते हैं और जानते हैं कि इससे कैसे निपटना है इसे रोकने के लिए नियमित भोजन करना महत्वपूर्ण है और हमेशा आपने साथ शरकरा युक्ट भोजन या हलों का रस जैसे ग्लूकोस का तेजी से काम करने वाला स्रोत रखें शराब पीने से आपके निम्न रख्ट शरकरा के स्तर का खत्रा भी बढ़ सकता है और इससे बचना चाहिए अन्य दुश प्रभाव जो इस दवा को लेने पर देखे जा सकते हैं उनमें स्वाद में बदलाव, जी मिचलाना, दस्थ, पेट दर्द, सिर्दर्द और उपरी श्वास नलिका में संक्रमन शामिल है कुछ लोगों को लग सकता है कि उन्होंने इस दवा से वजन बढ़ाया है यदि आपको टाइप एक डाइबिटीज मिलिटिस है, यदि आपको डाइबिटिक कीटो एसिडोसिस, यानि की आपके रक्त में एसिड का उच्छ स्तर है या यदि आपको किड्नी या लीव की गंभीर बीमारी है, तो आपको इसे नहीं लेना चाहिए इस दवा को लेने से पहले, अपने चिकित सक को बताएं कि क्या आपको कभी हृदे रोग हुआ है ये उप्यूक्त नहीं हो सकता है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए आपके रक्ट शरकरा के स्तर की नियमित रूप से जाँच की जानी चाहिए और आपका डॉक्टर आपके रक्ट कोशिकाओं की संख्या और यक्रित के कारे की निगरानी के लिए रक्ट परीक्षन की सलाह भी दे सकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद